नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में रामनवमी जुलूस निकालने का समय बढ़ा। Jharkhand सरकार ने रामनवमी जुलूस समेत सभी प्रकार के धार्मिक जुलूस की समय सीमा शाम छः बजे से बढ़ाकर रात दस बजे तक कर दी है। आपदा प्रबंधन विभाग द्वारा शुक्रवार को नई गाइडलाइन जारी करेगा। पहले शाम छः बजे तक ही जुलूस निकालने का गाइडलाइन जारी हुआ था। मालूम हो कि गत 30 मार्च को आपदा प्रबंधन विभाग द्वारा धार्मिक यात्रा की निकालने से संबंधित गाइडलाइन जारी किया गया था, जिसमें किसी भी प्रकार की धार्मिक यात्रा की समय सीमा शाम छः बजे तक ही निर्धारित की गई थी। हालांकि विभिन्न रामनवमी समिति इस समय सीमा को बढ़ाने की मांग सरकार से कर रहे थे। इसी के आलोक में राज्य सरकार ने सभी धार्मिक जुलूस को रात दस बजे तक निकालने का फैसला किया है। रामनवमी को लेकर अधिकतर मंदिरों का रंग रोगन कर दिया गया है। साथ ही शहर के हर प्रमुख चौक चौराहों को झंडों और रंग बिरंगे बल्लों से सजा दिया गया है। कई जगहों पर तोरण द्वार भी लगाए गए हैं। Jharkhand में लू चलने को चेतावनी। Jharkhand में गर्मी धीरे धीरे बढ़ने लगी है। अप्रैल माह में ही मई जून की गर्मी का एहसास होने लगा है। अप्रैल के दूसरे सप्ताह में ही तापमान 40 डिग्री सेल्सियस के पार पहुंचने लगा है। राज्य के कई जिलों में 44 डिग्री सेल्सियस तक पारा पहुंचने का पूर्वानुमान किया गया है। मौसम विभाग ने बढ़ती गर्मी के कारण लोगों को सतर्क रहने की अपील कर रहा है। वहीं राज्य के कई जिलों में लू चलने की चेतावनी भी दी गई है। मौसम केंद्र Ranchi ने Jharkhand के कुछ जिलों में तापमान 44 डिग्री सेल्सियस रहने की बात कही। इसके तहत पलामू, चतरा और गढ़वा में गर्मी परवार पर रहेगी। इस तीनों जिलों में 43 से 44 डिग्री सेल्सियस तापमान रहने की बात कही गई है। सीएम Hemant ने सीरम टोली सरना की रखी आधारशिला। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने Ranchi के सीरम टोली सरना स्थल के सौंदर्यीकरण योजना का शिलान्यास किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि राज्य सरकार आदिवासी समाज की परंपरा और कला संस्कृति को जीवंत, अक्षुण्ण और संरक्षित करने का प्रयास लगातार कर रही है। करीब पाँच करोड़ रुपए की लागत से इस सरना स्थल का सौंदर्यीकरण होगा। इस सरना स्थल परिसर में कई सुविधाएं भी उपलब्ध होगी। सीएम श्री सोरेन ने कहा कि राज्य की सभी सरना और मसना स्थान का संरक्षित करने का संकल्प राज्य सरकार ने लिया है, ताकि आने वाली पीढ़ी भी इसके ऐतिहासिक महत्व से अभिभांति वाकिफ रहे। उन्होंने राज्यवासियों से कहा कि अगर उनकी नज़र में कोई उत्सव स्थल को विकसित और संरक्षित करने की जरूरत है तो उसकी जानकारी दे। इस दिशा में सरकार आवश्यक पहल करेगी। सीएम Hemant ने रुपेश पांडे की मां को सौंपा नियुक्ति पत्र और पाँच लाख की राशि। सीएम Hemant सोरेन ने हजारीबाग जिला अंतर्गत बरही के नाइटांड के दिवंगत रुपेश पांडे की मां उर्मिला देवी को नियुक्ति पत्र और पाँच लाख रुपए की सहायता राशि का चेक प्रदान किया है। वहीं सीएम ने कृषि मंत्री बादल पत्रलेख द्वारा प्रदत्त एक लाख रुपए का चेक भी उन्हें सौंपा।
इस मौके पर सीएम श्री सोरेन ने दिवंगत रुपेश के परिजनों से कहा कि इस दुख की घड़ी में आप अकेले नहीं हैं, आपके साथ सरकार खड़ी है। आपके जो भी समस्या या ज़रूरत होगी उसे सरकार हर संभव पूरा करने की कोशिश करेगी। बता दें, सीएम श्री सोरेन ने दिवंगत रुपेश के परिजनों को भरोसा दिलाया कि सरकार के स्तर पर उनकी हत्या की जांच पर दृष्टिकोण से की जा रही है। उसकी हत्या क्यों और कौन इसमें शामिल है, जल्द ही पूरे मामला का खुलासा होगा। इस हत्याकांड में जो भी दोषी पाए जाएंगे उनके खिलाफ कड़ी कानूनी कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने कहा कि आपको हर हाल में इंसाफ मिलेगा। Jharkhand युवा सदन का आगाज। Jharkhand युवा सदन का आगाज हो चुका है। इसका उद्देश्य राज्य के कोने-कोने से युवाओं को एक मंच पर लाकर राजनीति के बारे में प्रेरित करना है। दरअसल ये एक सामाजिक संस्था है जिसका मुख्य उद्देश्य Jharkhand के लोगों के अंदर छिपे हुए नेतृत्व क्षमता को परखना और निखारना है। बता दें कि विगत दो सालों से युवा Jharkhand युवा सदन के कार्यक्रम का आयोजन Ranchi में किया जा रहा है। संस्था के अध्यक्ष आकाश पांडे इस बारे में बताते हैं, यह एक ऐसा मंच है जहां Jharkhand के प्रत्येक विधानसभा से दो दो युवाओं का चयन कर सदन में आमंत्रित किया जाता है, जिसके बाद उन्हें लोकतंत्र व राजनीतिक क्रियाकलापों के बारे में समझाया जाता है। साथ ही साथ विधायिका से जुड़े गुण भी सिखाए जाते हैं। Jharkhand में एक से बारह तक के बच्चों का जाति प्रमाण पत्र के लिए चलेगा अभियान। Jharkhand के स्कूलों में कक्षा एक से बारहवीं तक के विद्यार्थियों का जाति प्रमाण पत्र बनाया जाएगा। राज्य सरकार के निर्देश के बाद यह कदम उठाया गया है। कार्मिक विभाग ने सभी जिलों को निर्देश दिया है कि वे अभियान चलाकर जाति प्रमाण पत्र निर्गत करें। इसके लिए कर्मियों को ट्रेनिंग भी दी जाएगी। जाति प्रमाण पत्र निर्गत करने के लिए अधिकारियों कर्मियों को प्रशिक्षण किया जाएगा। प्रशिक्षण कार्यक्रम में स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग, अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, अल्पसंख्यक एवं पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के अधिकारी के साथ ही राज्य सूचना विज्ञान पदाधिकारी, सभी उपायुक्त, सभी एसडीओ, सभी जिला कल्याण पदाधिकारी, सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी, सभी जिला शिक्षा अधीक्षक, सभी नोडल पदाधिकारी को शामिल रहने को कहा गया है। Ranchi में नौ जगहों पर लगाए गए स्पीड वायरलेस डिटेक्टर कैमरा। राजधानी में तेज रफ्तार वाहनों की वजह से आए दिन सड़क हादसे हो रहे हैं। आलम यह है कि पिछले साल 2022 के शुरुआती तीन महीने में कुल 146 सड़क हादसे हो चुके हैं। इन हादसों को रोकने के उद्देश्य से राजधानी में तेज रफ्तार वाहन चलाने वालों पर लगाम कसी जाएगी। इसके लिए राजधानी में 10 स्थानों पर स्पीड वायरलेस डिटेक्टर कैमरा लगाए गए हैं। साथ ही इन जगहों पर वाहनों की स्पीड लिमिट भी तय कर दी गई है। इन जगहों पर तय सीमा से अधिक तेज से वाहन चलाने वाले वाहन चालकों से जुर्माना वसूल किया जाएगा।
Jharkhand में क्लास पाँच के अट्ठासी प्रतिशत छात्र नहीं पढ़ पाते अंग्रेजी। राज्य में कोविड से बच्चों की पढ़ाई को हुए नुकसान की भरपाई की तैयारी शुरू कर दी गई है। कक्षा एक से पाँच तक के बच्चों की पढ़ाई की स्थिति की जानकारी के लिए Jharkhand शिक्षा परियोजना ने सर्वे कराया। फरवरी में तैयार रिपोर्ट के अनुसार बच्चों के शैक्षणिक स्तर में पूर्व की तुलना में गिरावट आई है। कक्षा एक से पाँच तक के बच्चों के बीच सर्वे किया गया। इसके अनुसार कक्षा पाँच के लगभग अट्ठासी फीसदी बच्चे ठीक से अंग्रेजी नहीं पढ़ पाते। बच्चों के टेस्ट को लेकर मापदंड तय किया गया है। अंग्रेजी लिखने में बच्चों की स्थिति पढ़ने की तुलना में थोड़ी बेहतर है। इकतीस फीसदी बच्चे अंग्रेजी कक्षा के स्तर के अनुरूप लिख पाते हैं, जबकि तिरपन प्रतिशत बच्चों को गणित की जानकारी कक्षा के अनुरूप नहीं है। कक्षा पाँच के इकतालीस फीसदी बच्चे हिंदी बोल पाते हैं, वहीं इकतीस प्रतिशत बच्चे टेस्ट में तय मानक के अनुरूप हिंदी लिखने और पढ़ने में सफल हुए। पारा शिक्षक के मानदेय भुगतान में गड़बड़ी। जे टेट सफल सहायक अध्यापक पारा शिक्षक के मानदेय भुगतान में कई जिलों में प्रावधान की अनदेखी की बात सामने आई है। इसे लेकर Jharkhand शिक्षा परियोजना निदेशक ने पत्र लिखा है। इसके अनुसार पारा शिक्षकों की जिस कक्षा के लिए नियुक्ति हुई है उसमें ही टेट में उन्हें सफल होना होगा। इस संबंध में गिरिडीह, हजारीबाग, गढ़वा और पश्चिमी सिंहभूम जिला के डीएसई को पत्र लिखा गया है। Jharkhand में कोरोना के चार नए केस मिले, जबकि छह मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या छत्तीस है। भारत में एक हज़ार तैंतीस नए केस मिले, जबकि बारह सौ बाईस मरीज स्वस्थ हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या सत्ताईस हज़ार सात सौ है। खूंटी जिले में पर्व त्यौहार शांतिपूर्ण से मनाने को लेकर शांति समिति की बैठक। खूंटी के नगर भवन परिसर में जिला स्तरीय शांति समिति की बैठक की गई। बैठक में बुधवार को शहर में हुई घटना की पुनरावृत्ति रोकने को लेकर चर्चा भी हुई। वहीं सभी पक्षों के लोगों ने सौहार्दपूर्ण वातावरण में रहने और त्यौहार मनाने का निर्णय लिया, साथ ही अमन चैन से रहने का संकल्प लिया। इस अवसर पर डीसी शशि रंजन ने कहा कि बुधवार को हुई घटना दुर्भाग्यपूर्ण थी, ऐसी घटना फिर न हो इसके लिए जिला प्रशासन की तैयारी पूरी है। बुधवार को हुई घटना को जिला प्रशासन ने समय रहते काबू पा लिया और फैलने से रोक लिया। उन्होंने कहा कि सभी लोग शांति व्यवस्था कायम रखें। गुमला की बेटी सुप्रीति का वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में चयन। गुमला जिला अंतर्गत घाघरा प्रखंड के बुरहू गांव निवासी बालमती देवी की बेटी सुप्रीति कच्छप अब राज्य ही नहीं पूरे देश का नाम रोशन करने वाली है। बता दें, एथलीट बेटी सुप्रीति ने वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप के लिए क्वालिफाई किया है। इस चैंपियनशिप का आयोजन कोलंबिया में होना है। उधर सुप्रीति के चयन से बुरहू गांव में खुशी की लहर है। बता दें, वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप के लिए केरल के कोझिकोड में ट्रायल हुआ, जिसमें 5000 मीटर दौड़ को 16 मिनट 40 सेकंड में पूरी करनी थी, जिसे एथलीट बेटी सुप्रीति ने 16 मिनट 33 सेकंड में ही पूरी कर इस चैंपियनशिप में अपनी जगह पक्की कर ली है।
गर्मी के कारण सरकारी स्कूलों का बदलेगा समय। Jharkhand के सरकारी स्कूलों की टाइमिंग में बदलाव होगा। सुबह साढ़े छः बजे से साढ़े ग्यारह बजे या फिर बारह बजे तक स्कूलों का संचालन हो सकेगा। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग इसकी तैयारी कर रहा है। वर्तमान में सुबह सात बजे से एक बजे तक स्कूलों का संचालन हो रहा है। राज्य में पड़ रही गर्मी को देखते हुए शिक्षक संगठन इसका विरोध भी कर रहे थे। इसके बाद शिक्षा विभाग स्कूल टाइमिंग में बदलाव करने जा रही है। अगले एक से दो दिन में इसके निर्देश जिलों को में भेज दिए जाएँगे और अगले सप्ताह सोमवार से इन टाइमिंग पर स्कूल चलने लगेंगे। 25 अप्रैल से आंदोलन करेंगे Jharkhand राज्य सहकारी बैंक कर्मचारी। Jharkhand राज्य सहकारी बैंक कर्मचारी संघ ने गुरुवार को बैंक प्रशासन से मिलकर अपनी पंद्रह सूत्री मांग का ज्ञापन सौंपा। संघ ने कहा कि अगर उनकी मांगों पर जल्द पहल नहीं की गई तो 25 अप्रैल से वे चरणबद्ध तरीके से आंदोलन करेंगे। उनकी मांगों में मुख्य रूप से ग्रेड पे में बढ़ोतरी, नए सीईओ की अविलंब बहाली, कर्मचारी की प्रोन्नति, रिक्त पदों में बहाली, बैंक में शीर्ष प्रबंधन का गठन शामिल था। इसके अलावा स्टेशनरी आपूर्ति की समस्या का समाधान, बैंक की विभिन्न नीति का निर्माण और कर्मचारी का मेडिकल बीमा की मांग शामिल है। इकतीस अक्टूबर तक संचालन अनुमति नहीं लेने वाले होटल, रेस्तरां, क्लब पर जुर्माना का प्रावधान। राज्य में hotel, restaurant, marriage hall, banquet hall, club आदि को Jharkhand राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड से स्थापित और संचालन करने की अनुमति अनिवार्य रूप से लेनी होगी। यह नियम पहले से लागू है, लेकिन अनुपालन में ढिलाई अब नहीं होने दी जाएगी। जिन उद्योगों या प्रतिष्ठानों ने सीई और सीटीई नहीं लिया है, उन्हें इकतीस अक्टूबर तक का समय दिया गया है। इस अवधि में आवेदन करने पर वन टाइम एग्जेम्पशन का लाभ दिया जाएगा। इसके बाद जेएसपीसीबी सख्ती करते हुए जुर्माना वसूलेगा। स्कूल बस को गैर स्कूली कार्य से जुड़े मामले में डीटीओ धनबाद से जवाब तलब। हाई कोर्ट में गुरुवार को डीटीओ धनबाद के उस आदेश के खिलाफ दायर याचिका पर आंशिक सुनवाई हुई, जिसमें डीटीओ ने स्कूल बस को गैर स्कूली कार्य में इस्तेमाल करने पर रोक लगाने की बात कही है। कोर्ट ने तत्कालीन डीटीओ से पूछा कि किस प्रावधान के तहत ऐसा पत्र जारी किया गया, उन्होंने इसकी जानकारी कैसे मिली कि उक्त वाहन गैर स्कूली कार्य में उपयोग में लाया जा रहा है, क्या उसके पास ऐसा करने का अधिकार है, इसकी जानकारी शपथ पत्र के माध्यम से कोर्ट में पेश करे। मामले में अगली सुनवाई 12 अप्रैल को होगी। इस संबंध में आफ्ताब आलम ने हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की है। पोषण सखी को हटाने के सरकार के निर्देश के खिलाफ याचिका दायर। राज्य के छह जिलों में कार्यरत पोषण सखी को हटाए जाने के सरकार के आदेश के खिलाफ हाई कोर्ट में याचिका लगाई गई है। प्रार्थी प्रमीला कुमारी की ओर से अधिवक्ता राधा कृष्णन गुप्ता व पिंकी साव ने कोर्ट में याचिका लगाई है। इसमें कहा गया है कि राज्य के छह जिलों में केंद्र सरकार ने कुपोषित जिले के रूप में चिन्हित किया था।
इसके लिए यहाँ पोषण सखी की बहाली 2016 में हुई थी, लेकिन राज्य सरकार ने 24 मार्च 2022 को इनको सेवा मुक्त कर दिया। इसका कारण केंद्र से मिलने वाले फंड पर रोक लगाना बताया जा रहा है। प्रार्थी का कहना है कि बिना वैध कारण और बिना पूर्व सूचना के उनकी सेवा को समाप्त करना गलत है। वर्ष 2017 में केंद्र सरकार ने इस तरह का नोटिस दिया था और कहा था, अगर राज्य सरकार को इनकी जरूरत है तो वह अपने मद से इनके वेतन का भुगतान कर सकती है। भीषण गर्मी के कारण रामगढ़ कस्तूरबा विद्यालय की सौ से ज़्यादा छात्राएं बीमार। रामगढ़ के मांडू प्रखंड मुख्यालय स्थित कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय की करीब सौ छात्राएं बुधवार को अचानक बीमार हो गई। सभी छात्राओं ने सिर दर्द, बुखार एवं ठंड के साथ उल्टी की शिकायत की। बुधवार देर शाम तक कई लड़कियों को तबीयत ज़्यादा बिगड़ने पर विद्यालय प्रबंधन ने मांडू सीएचसी प्रभारी डॉक्टर अशोक राम को जानकारी दी। इसके बाद डॉक्टर अशोक राम एवं उनकी टीम ने विद्यालय पहुंचकर बीमार छात्राओं की जांच की। इस दौरान कक्षा दस की सुषमा कुमारी एवं कक्षा सात की श्वेता कुमारी की स्थिति गंभीर देखते हुए उन्हें बेहतर इलाज के लिए रामगढ़ भेजा गया। वहीं करीब तीस से पैंतीस छात्राओं को दवा देकर उनके घर वापस भेजा गया। छात्रा से छेड़खानी मामला में dumka के पूर्व डीएसपी सुरेश को पाँच साल की कैद। सरायकेला की 12 वर्षीय छात्रा के साथ अश्लील हरकत करने वाले Jharkhand पुलिस के रिटायर्ड डीएसपी सुरेश प्रसाद पासवान को न्यायालय ने गुरुवार को दोषी करार दिया। पोस्को के विशेष न्यायाधीश प्रभाकर सिंह के कोर्ट ने सुरेश को पाँच वर्ष की साधारण कारावास एवं पाँच हजार रुपये जुर्माना की सजा दी है। पंचायत चुनाव उम्मीदवारों की खर्च राशि की सीमा तय। चुनाव आयोग ने निर्धारित किया है कि पूरी चुनाव प्रक्रिया में किस पद का उम्मीदवार कितना अधिकतम खर्च कर सकता है। बता दें, ग्राम पंचायत के वार्ड सदस्य के लिए एक उम्मीदवार अधिकतम चौदह हजार रुपये तक खर्च कर सकता है। एक वार्ड की सीमा बहुत सीमित होती है और इसमें वोटर भी लगभग 500 तक ही होती है। एक पंचायत कई वार्डों में विभाजित होता है। उसी तरह एक ग्राम पंचायत में मुखिया पद के एक उम्मीदवार को अधिकतम पचासी हजार रुपये तक की राशि खर्च करने की सीमा है। खर्च करने के साथ इसे इसका हिसाब भी चुनाव आयोग को देना होगा। इसी तरह पंचायत समिति के सदस्य पद के उम्मीदवार अधिकतम इकहत्तर हजार रुपये खर्च कर सकता है। धन्यवाद।